नमस्कार, मैं अनिल पुसदकर, स्वागत है आपका ग्लिब्स डॉट इन में। बात करते हैं खरी-खरी। खरी-खरी सरकारी व्यवस्था के बीच हो रही छोटी-मोटी लापरवाही की, जो आम लोगों के लिए बड़ी मुसीबत है। ऐसा लग रहा है कि देश के के साथ-साथ हमारे छत्तीसगढ़ में भी सिर्फ एक बीमारी है, वो है कोरोना। उसके अलावा कोई बीमारी नहीं। यानी जो बीमार हो रहा है वो कोरोना से ही बीमार हो रहा है, दूसरा कोई बीमार हो ही नहीं सकता। नहीं बीपी नहीं, शुगर नहीं, सर दर्द नहीं, अरे खा रहे हैं अगड़म बगड़म घर में बैठ के चौबीस घंटे बोच रहे हैं तो डिसेंट्री नहीं, सब बंद, सिर्फ एक बीमारी कोरोना। और उसके लिए जाओ आप एम्स या मेकाहारा। अरे डॉक्टर को क्यों बंद करवा दे रहे हो भैया? छोटा मोटा जो है बुखार और अ, सर दर्द, नाक कान आँख गला, ये ये सब बंद। अरे क्यों भाई? बच्चों को तकलीफ हो रही है, बच्चे घर में हैं, दिन भर घर में घुसे हुए हैं, खा रहे हैं अगड़म बगड़म, पच नहीं रहा है, जो स्वाभाविक रूप से पेचिश हो रही है, उल्टियाँ हो रही है, तो उसके लिए भी वहाँ जाए। मोहल्ले के डिस्पेंसरी जा रहे हैं, बंद। डॉक्टर से बात कर रहे हैं तो डॉक्टर फोन नहीं उठा रहा है। और हैरानी इस बात की है कि डॉक्टर लोग भी इसका विरोध नहीं कर रहे, कोई मजे से छुट्टी पे। अरे आपको सेवा करने के लिए दिया है, जो सरकारी ड्यूटी में है, जो अस्पतालों में ड्यूटी पे है, बड़े-बड़े, वहाँ तो ठीक है, वो तो कर रहे हैं सेवा। हमको डॉक्टरों की सेवा पर उंगली उठाने का कोई अधिकार नहीं है। वो देवदूत हैं और उन्होंने देवदूत अपना अपने आप को साबित कर दिया है। अब ये जो इसके बाद जो है, उसके बाद का बिलिंग बिलिंग के बारे में नहीं बात कर रहे हैं। अभी जो अभी जो माहौल है उसमें वो देवदूत हैं, इसमें कोई शक नहीं, और वो सेवा कर रहे हैं, जी जान से कर रहे हैं, इसमें भी कोई शक नहीं। लेकिन जो छोटी मोटी डिस्पेंसरियां हैं, जो क्लिनिक्स है छोटे छोटे, उनको बंद कराने का जो है वो कारण ही समझ से परे। आदमी को रात को अगर आठ दस बजे के बाद अगर ब्लड प्रेशर चेक कराना है तो जाएगा कहाँ? अगर उसका ब्लड प्रेशर बढ़ जाए तो सीधा मेकाहारा जाएगा या सीधा एम्स जाएगा। मोवा के आदमी का अगर बीपी बढ़ता है तो वो एम्स जाए तक तो ऊपर ही निकल लेगा। अरे बाकी बीमारियों के लिए भी तो एक आध एक आध दो डॉक्टर, एक आध मोहल्ले में, एक आध वार्ड में एक दो डॉक्टर तो रहना चाहिए। डॉक्टर भी मजे से छुट्टी मना रहे हैं, पेशेंट घूमता रहे, फोन उठाना नहीं है। हर किसी का नंबर तो डॉक्टर के फोन बुक में सेव है नहीं।
और जो बड़े लोग हैं उनका फ़ोन तो अपने आप बजता है, अपने आप उठ जाता है, समझ में आ जाता है कि ये साहब लोगों का नंबर है या वीआईपी लोगों का नंबर है, वो तो सेव रहता है। लेकिन एक आम आदमी मोहल्ले का जो है नागरिक है, वो जो आम सामान्य नागरिक है, उसके घर में भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं। आँख दुख रही है, टीवी देखते देखते परेशान है, आँख से पानी बह रहा है। और कई लोग तो cut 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 जो चौबीस घंटे की घर में चल रही है, तो मुझे तो वो समस्या नहीं है, लेकिन जिनको है वो वो कान दुख रहा है सुन सुन के, वही वही बात वही वही बात सुन के कान पक गए लोगों के। अरे अपन इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि आखिर में कोरोना के अलावा क्या बीमारियां इस देश में है या नहीं। चोट लग गई किसी को, सब्जी काटते हुए हाथ कट गया, बहुत सारे जो है लोगों को नई नई ड्यूटी मिली है, वर्क टू होम, मतलब वो वर्क टू होम में वो वाला वर्क भी आ गया है, चलो सब्जी काटो, हम बना रहे हैं आप काटो, अब कट गई उंगली, कहाँ जाए ड्रेसिंग कराने, घर में ही करो। ये, ये, ये इन सब बातों का ख्याल प्रशासन को रखना चाहिए। कम से कम हर मोहल्ले में या हर वार्ड में एक आध क्लिनिक तो खुला रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि उस क्लिनिक में जाने वाला जो है वो अब कोरोना से नहीं डर रहा है, या वहाँ जो डॉक्टर जो है वो इलाज करेगा या ड्रेसिंग करेगा या दवा देगा तो उसको कोरोना के बारे में नहीं मालूम। अब सबको कोरोना का पता चल गया है। जो जनता कर्फ्यू के बाद पुलिस का जो प्रसाद मिला है लोगों को, तो पुलिस पुलिस के प्रसाद ने अच्छे अच्छे भक्त को दिन में तारे दिखा दिए हैं, उनको सब याद आ गया है। मेमोरी जो लॉस था ना, डिसिप्लिन नाम की जो चीज़ हिंदुस्तानी आदमी के दिमाग से, मेमोरी से उड़ गई थी, वो पुलिस के प्रसाद ने वापस ला दी है। अब सब अनुशासन में, किसी को बताना नहीं पड़ रहा है। अब शुरुआती दौर में जरूर था कि कैसे डिसिप्लिन में लाएं, तो उस समस्या से हम आगे निकल चुके हैं। सबको सब मालूम है, डॉक्टरों को सब मालूम है, पेशेंट भी अब इस चीज़ को जान गया है। और जिसको सर्दी खांसी है और जिसको आशंका है कोरोना की, वो तो सीधा एम्स जाएगा ही। अरे वो जाएगा ही क्यों, वो तो छुप के बैठा है। जो छुप के बैठे हैं, जिनको है, उनको तो ढूंढ नहीं निकाल पा रहे हो आप। और जो छोटी मोटी बीमारी वाले उसको परेशान हो गए। उम्मीद है कि जिला प्रशासन इस मामले में संज्ञान लेगा और जो छोटी मोटी बीमारियों से पीड़ित लोग हैं, आम जनता है, उनको राहत देने के लिए कोई व्यवस्था करेगा। नमस्कार, अगले अंक तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त।
More information, log on to www.glibs.in.